जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ महाशिवरात्रि पर ऐसे कौन से उपाय करें जिससे आपकी हर प्रकार की समस्या, हर प्रकार की परेशानी दूर हो जाए। शिवरात्रि सबको पता है, शिवरात्रि 18 फरवरी 2023 को आ रही है। सब लोग पूजा करेंगे, आप भी जाएंगे पूजा करने, हम भी जाएंगे पूजा करने। पर इस दिन ऐसे कौन से उपाय हमें ज़रूर करने चाहिए जिसको करने से हर प्रकार की परेशानी दूर हो जाए? तो बताने जा रही हूँ वो उपाय जिसको करने से आपके रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। विवाह नहीं हो रहा है तो इस दिन करने मात्र से ही विवाह के योग बन जाते हैं। नौकरी नहीं मिल रही है तो तुरंत नौकरी मिलेगी। कर्जा हो गया है, कर्जा उतर जाएगा। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कौन से है वो उपाय। वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर क्लिक करें। शिवरात्रि 18 फरवरी 2023 की है। इस दिन शनि प्रदोष बहुत ही दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। सब पूजा करने जाएंगे, सब शिव जी का जल अभिषेक करने जाएंगे। ऐसी स्थिति में ऐसे कौन से उपाय करें जिसको करने से आपकी हर प्रकार की समस्या दूर होगी? तो यदि आपको बहुत कर्जा है, कर्जे को लेकर बहुत परेशानी है, आर्थिक स्थिति आपकी बहुत खराब हो गई है, तो ऐसे में क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में आपने 21 बेल पत्रों पर चंदन से, अनार की कलम से ओम नमः शिवाय लिखना है। बेलपत्र हमेशा शिव जी को उल्टा चढ़ाया जाता है। शिव जी को इस दिन धतूरा ज़रूर चढ़ाएं। इसके साथ ही अगर आपके ऊपर कर्जा है तो कर्ज मुक्ति के लिए बेलपत्र, भांग, धतूरे के साथ आपने 250 ग्राम चावल, 250 ग्राम लाल मसूर की दाल और 250 ग्राम अनार के दाने ये ज़रूर चढ़ाने हैं। और वहीं बैठकर ओम नमः शिवाय की तीन माला जाप करेंगे, आपको कर्जा जैसा भी होगा ज़रूर उतर जाएगा। जब आप ये सब कर लेंगे उसके बाद आपने कामना करनी है, जहाँ से भी आपने कर्जा लिया है शिव जी को बताना है कि मेरे ऊपर ये कर्जा है, मैंने इस पर्सन से कर्जा लिया है या मैंने लोन ले रखा है जो मैं नहीं उतार पा रहा हूँ।
मेरे को मेरे कार्य में प्रगति दीजिए जिससे कि जल्द से जल्द ये मैं कर्जा उतार सकूँ। पूरे विश्वास के साथ करिए और देखिए कैसे आपका कर्जा उतरता है। जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा है, विवाह में बहुत सारी अड़चनें और बाधाएँ आ रही हैं, तो ऐसी स्थिति में आपने शिवरात्रि वाले दिन शिव जी को पंचामृत अर्पित करना है। पंचामृत के साथ आप देसी घी का दिया, धूप बत्ती, अगरबत्ती लेके जाएंगे, बेलपत्र, भांग धतूरा लेके जाएंगे, एक कटोरी अनार के दाने लेके जाएंगे और साथ में आपने धतूरे का जो फल आता है उसको आपने साबुत नहीं चढ़ाना है। धतूरे के फल को खोल कर जो उसके अंदर का फल है वो आपने शिव जी को अर्पित करना है। और ऐसे आप पांच फल शिव जी को अर्पित करेंगे, शिव जी और माँ पार्वती से अपने विवाह की कामना करेंगे और आप स्वयं देखेंगे कि ये उपाय करने के बाद आपके विवाह में जो भी अड़चनें आ रही थी, चाहे वह ग्रहों की वजह से आ रही थी, किसी की नज़र लगी हो, कोई टोटका किया गया हो, सब दूर होकर शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। आपका मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, किसी भी कारण आप परीक्षा दे रहे हैं पर आपका मन नहीं लग रहा, मार्च का महीना आने वाला है, सब बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं पर फोकस नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आपने शिवरात्रि वाले दिन शिव जी की पूजा पंचामृत से नहीं, गन्ने के रस से करनी है। आप पंचामृत की जगह शिव जी को गन्ने का रस अर्पित करेंगे, बेलपत्र, भांग धतूरा अर्पित करेंगे। इसके साथ ही आपने पांच साबुत हल्दी शिव जी को अर्पित करनी है और ओम नमः शिवाय की तीन माला वहीं बैठ के पीले रंग के आसन पर जाप करेंगे। ऐसा करने से आपका आपकी पढ़ाई में पूरा कंसंट्रेशन होगा, मन लगाकर पढ़ाई करेंगे। अब यदि आपके साथ ऐसी स्थिति हो गई है कि आप बहुत परेशान हैं, कोई भी कार्य आपका नहीं बन रहा है, स्थिति ऐसी उत्पन्न हो गई है कि घर में आपस में किसी से की नहीं बन रही है, एक से दूसरा इंसान लड़ने को तैयार रहता है, कार्य में प्रगति नहीं है, नौकरी में प्रमोशन नहीं है, बच्चे मन लगाकर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि ऐसी क्या हो गया है जो किसी का भी काम नहीं कर रहा है, किसी का भी भाग्य सपोर्ट नहीं कर रहा है, कोई भी व्यक्ति अपनी लाइफ में सेटल नहीं है, परिवार में नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा भर गई है, तो ऐसी स्थिति में आपने शिवरात्रि वाले दिन एक धतूरे का फूल लेना है। इसको आप हल्दी में डिप कर देंगे, यानी कि हल्दी के को गाढ़ा घोलकर उसमें इसको डिप करेंगे और शिवरात्रि वाले दिन यानी कि 18 तारीख की रात को 12 बजे शिव जी को अर्पित करके आएंगे। जब आप शिव जी को चढ़ा के आ जाएंगे, 10 मिनट बाद आपने फिर दोबारा जाना है मंदिर और उस धतूरे के फूल को आप घर ले आइए। इसे आपने पीले रंग के कपड़े में बांधना है। अपने घर में बैठकर, आपने मंदिर में नहीं जाना है, अपने घर में नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में बैठकर ओम नमः शिवाय की पांच माला जाप करेंगे। अब ये आपकी एक पोटली तैयार हो गई है। अब आपको जो परेशानी आ रही है उसके अकॉर्डिंग आप इसे रख सकते हैं।
आपकी नौकरी अच्छे से नहीं चल रही है तो आप इसको अपने ऑफिस में अपने केबिन की ड्रॉर में रखिए। आपका व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है तो व्यापार स्थान में रखिए। आर्थिक स्थिति आपकी ख़राब है तो आप अपने घर में धन स्थान पर रखिए। विवाह नहीं हो रहा है तो जिनका विवाह नहीं हो रहा है उन्हें नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में सुलाइए और नॉर्थ वेस्ट में इस पोटली को रख दीजिए। किसी भी प्रकार की समस्या है उसका समाधान है ये पोटली। धतूरे का फूल आपने शिव जी को अर्पित करना है, हल्दी में भिगो के घर लाकर पीले कपड़े में बांधना है। ओम नमः शिवाय का जाप करेंगे और कामना करते हुए इसे समस्या के अकॉर्डिंग रखेंगे। करके देखिए इस अचूक उपाय को। आपकी जिस भी प्रकार की समस्या होगी शिवरात्रि वाले दिन करेंगे, बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा। शिव जी को आप जो भी परेशानी आ रही है मन से कहिए और शिव जी को कहने के बाद नंदी महाराज के कान में कहिए, आपकी हर समस्या दूर होगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि शिवरात्रि वाले दिन हमें ऐसे कौन सा उपाय करना चाहिए, क्योंकि ये इस बार बहुत ही दुर्लभ संयोग बन रहा है शिवरात्रि पर। तो ये उपाय करिए जिससे आपकी हर प्रकार की समस्या दूर होगी। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।